हेलो ऑल, सबका स्वागत है अपने चैनल पे। तो एफसीआई की तरफ से फाइनल रिक्रूटमेंट आ गया है मैनेजमेंट ट्रेनिंग का, जिधर आपको 10 लाख पर एनम सैलरी मिल सकता है और वैकेंसीज जो है वो 31 वैकेंसी है। अगर आपने किसी भी फील्ड में ग्रेजुएशन किया है तो आप एलिजिबल हो, और अगर आपने बी बीटेक किया है इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल में तो भी आप एलिजिबल हो। तो अभी हम डिटेल में इसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। नोटिफिकेशन बहुत बड़ा है, इसलिए वीडियो को प्रॉपरली देखना है। तो एज ऑलवेज हम डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 60% एग्रीगेट आपका होना चाहिए जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी में, और 55% एग्रीगेट आपको होना चाहिए अगर आप एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी से अप्लाई करोगे। प्रोसेस क्या रहने वाला है, तो प्रोसेस फर्स्ट आपका ऑनलाइन टेस्ट रहेगा, उसके बेसिस पे फिर इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन होगा एंड फिर ट्रेनिंग रहेगा। तो ये है आपका पूरा प्रोसेस और इस कंबाइंड मेरिट लिस्ट बनेगा इन तीनों के बेसिस पे, ठीक है। जिधर आपका जो वेटेज है वो एटी, एटी परसेंट है ऑनलाइन टेस्ट के लिए, 10% है इंटरव्यू के लिए और 10% है ट्रेनिंग के लिए। तो ये चीज़ थोड़ी नहीं है कि ट्रेनिंग का भी 10% मार्क्स वो ऐड करने वाले हैं, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट में आपको दो एग्जाम्स देने हैं, दो फेजेस में देने हैं। एक फेज वन एग्जाम होगा और एक फेज टू एग्जाम होगा, और फेज टू एग्जाम में भी दो पेपर होंगे, एक पेपर वन होगा और एक पेपर टू होने वाला है, ठीक है। तो ये पूरा आपका प्रोसेस रहेगा एफसीआई का। पोस्टिंग, तो पोस्टिंग जो है वो आपके जो जोन सिलेक्शन करोगे आप उसके बेसिस पे होने वाला है। जोन वाइज वैकेंसी है तो डेफिनेटली एक एडवांटेज रहेगा और उसके बेसिस पे आपको कोई भी स्टेट मिल सकता है जो भी उस जोन के अंडर आता है। Exam centre all over India का जो लिस्ट है वो अपने पास है, तो वो आपको दिखाऊंगा मैं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका 6 मंथ का ट्रेनिंग होने वाला है सिलेक्शन के बाद, जिसमें आप forty thousand rupees per month stipend मिलने वाला है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है कि बॉन्ड है एफसीआई में, और एफसीआई का जो बॉन्ड ड्यूरेशन है वो है 3 साल, ठीक है। और अगर 3 साल से पहले आप एफसीआई छोड़ना चाहते हो तो आपको भरने पड़ेंगे 1 लाख रुपए। ओके, अभी हम देख लेते हैं क्या क्या जोन है। तो फर्स्ट नॉर्थ जोन है, साउथ जोन है, ईस्ट जोन है, वेस्ट जोन है और नॉर्थ एंड ईस्ट जोन है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, आप किसी भी एक जोन में अप्लाई कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, एक पोस्ट में और एक जोन में ही अप्लाई कर सकते हो आप, मल्टीपल जोन में अप्लाई नहीं कर सकते। तो जिस भी जोन में आप अप्लाई करोगे उसमें उधर आपको किधर भी पोस्टिंग मिल सकती है। सपोज मैंने नॉर्थ में अप्लाई किया तो ये जो स्टेट नॉर्थ में आते हैं, ठीक है, इसमें से मुझे जिधर भी वैकेंसी होगी, जिधर भी रिक्वायरमेंट होगा, उधर मुझे पोस्टिंग मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। फेज 1 जो होगा एग्जाम, उसके एग्जाम सेंटर जो है वो ऑल ओवर इंडिया आप देख सकते हो, सिटी वाइज और स्टेट वाइज, ठीक है। तो आपको देखना है आपका सिटी और स्टेट इसमें है कि नहीं, और न, अगर नहीं है तो नज़दीक वाला स्टेट कौन सा है वो आपको देखना है। जो फेज 2 एग्जाम होगा बाद में आपका, उसके एग्जाम सेंटर्स के लिए जो है ये है डेफिनेटली लिमिटेड है और ऑल ओवर इंडिया मतलब हर लगभग हर स्टेट में है ही सेंटर, ठीक है। तो आपको देखना है अभी। एज लिमिट का जो कट ऑफ डेट है वो फर्स्ट अगस्त 2022 है। एज लिमिट 28 है जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए 31 है, एससी 33 है, PWD 30 general, OBC 41, SC 43। Important dates क्या है, तो फॉर्म ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, ठीक है। इसके बाद फॉर्म फिलिंग वीडियो आएगा और वो एंड होने वाला है twenty six of September 2022। और एग्जाम डेट फिलहाल आपका टेंटेटिव है, वो भी है आपका दिसंबर में, ठीक है। ये टेंटेटिव एग्जाम डेट है, लेकिन फिर भी हम इसको फाइनल मान के चलेंगे और प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी वीडियो में इसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको स्ट्रैटेजी देने वाला हूँ।
फीस जो है वो eight hundred rupees plus GST है जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, और वुमेन कैंडिडेट के साथ साथ एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी को कोई भी फी भरनी नहीं है। ओके, अभी हम देख लेते हैं कि आपके पोस्ट और क्या क्या वैकेंसीज है। तो फर्स्ट जो पोस्ट है वो है मैनेजर जनरल के लिए, ठीक है, जिसमें अगर आपने किसी भी फील्ड में ग्रेजुएशन किया है तो आप एलिजिबल हो, ठीक है। ये पोस्ट कोड ए है। पोस्ट कोड बी जो है वो मैनेजर डिपो है, इसमें भी आपने अगर किसी भी फील्ड में ग्रेजुएशन किया है तो आप एलिजिबल हो। अगेन मैं आपको रिमाइंड करना चाहता हूँ, आप किसी भी एक ही पोस्ट को और एक ही जोन को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। देन मैनेजर मूवमेंट के लिए भी अगर आपने किसी भी फील्ड में ग्रेजुएशन किया है आप इसमें एलिजिबल हो। पोस्ट कोड सी है, थोड़ा याद रखो। देन मैनेजर एट टेक्निकल है, ठीक है, जिसमें आपने अगर बी बीटेक किया है फूड साइंस में, बीएससी एग्रीकल्चर है, बी बीटेक एग्रीकल्चर में किया है और बायोटेक्नोलॉजी में किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, जिसका पोस्ट कोड ई है। बाद में मैनेजर सिविल के लिए वैकेंसी है, जिसमें अगर आपने डिग्री आपका बी बीटेक सिविल इंजीनियरिंग में है तो आप एलिजिबल हो। और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की वैकेंसी है, जिसमें अगर आपने बी बीटेक इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल किया है तो आप एलिजिबल हो। और एक इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट जो है वो है कि बीटेक और बी कैंडिडेट्स के लिए जो क्राइटेरिया है परसेंटेज का वो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, जस्ट आपके हाथ में आपका बी बीटेक होना चाहिए। ओके, अभी हम देख लेते हैं वैकेंसी जोन वाइज। तो फर्स्ट है नॉर्थ जोन, ठीक है, अगर आपको पोस्ट को याद होगा, आई होप आपको पता होगा कि आपको किस पोस्ट में अप्लाई करना है। तो मैनेजर जनरल के लिए जिसका पोस्ट कोड ए है, टोटल वन वैकेंसी है। ऐसे ही डिपो के लिए चार है, मूवमेंट के लिए पाँच है, ठीक है, जो टेक्निकल वाले हैं नाइन वैकेंसीज है, सिविल के लिए तीन है, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए एक वैकेंसी है। तो ये तो हो गया नॉर्थ जोन। बाद में आएगा साउथ जोन। तो साउथ जोन में भी मैनेजर जनरल के लिए दो वैकेंसीज है, डेपो के लिए भी जीरो वैकेंसीज है, ठीक है, सबसे वैकेंसी टेक्निकल के लिए दो है और सिविल के लिए दो वैकेंसीज है। ओके, नेक्स्ट जो है वो वेस्ट जोन है। तो वेस्ट जोन में मैनेजर जनरल के लिए तीन वैकेंसीज है, डेपो के लिए सिक्स है, अकाउंट के लिए जीरो है एंड टेक्निकल के लिए दो वैकेंसीज है। नेक्स्ट जो है ईस्ट जोन है, ईस्ट जोन में मैनेजर टेक्निकल के लिए एक वैकेंसी है, डेपो के लिए एक है, दो है, मूवमेंट के लिए जीरो है और टेक्निकल के लिए तीन वैकेंसीज है। एंड लास्ट जो है वो नॉर्थ ईस्ट जोन है, जिसमें आपको देख सकते हो आप कि मैनेजर जनरल के लिए टोटल चार वैकेंसीज है, नाइन वैकेंसीज है, डेपो के लिए एक वैकेंसी है, अकाउंट के लिए चार है, ठीक है, टेक्निकल के लिए दो है, सिविल के लिए एक है एंड मैनेजर हिंदी के लिए एक वैकेंसी है, ठीक है। तो ये हुआ वैकेंसी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन। ओके, अभी हम आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट कि आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है एफसीआई के लिए। तो जो फेज वन है वो सभी के लिए कॉमन रहेगा, जो भी मतलब मैनेजर के मैंने पोस्ट दिखा है आपको, सभी के लिए ये कॉमन चीज है, ठीक है। क्या है आपका एप्टीट्यूड है, 25 क्वेश्चन आने वाले हैं, जनरल अवेयरनेस और साइंस और current affairs से 25 question, gen English 25 and reasoning 25 question आने वाले हैं। टोटल आपके क्वेश्चन होंगे 100। ओके, आपको टाइम जो मिलने वाला है वो सिर्फ और सिर्फ एक घंटा मिलने वाला है, ठीक है, ये थोड़ा क्रूशियल है। देन 100 मार्क्स रहेंगे, 0.25 का निगेटिव मार्किंग भी दिया है, पेपर का लैंग्वेज इंग्लिश या हिंदी होने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है सेक्शनल टाइमिंग जो है इसमें है, ठीक है, तो ये एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है और नया चीज़ है। तो सेक्शनल टाइमिंग क्या है, हर एक सेक्शन के लिए जैसे कि aptitude, general awareness, English, reasoning आपको मिलेंगे 15 मिनट्स ओनली, ठीक है। तो 15 मिनट्स के बाद ऑटोमेटिकली नेक्स्ट सेक्शन ओपन हो जाएगा और प्रीवियस जो सेक्शन है जितने भी आपने अटेम्प्ट किए होंगे वो क्लोज हो जाएगा।
देन जो एग्जाम पैटर्न फेज टू के लिए है, तो फेज टू के लिए कैसे है कि फेज टू में मैं जैसे स्टार्टिंग में बताया मैंने दो पेपर होने वाले हैं, तो उसमें से जो जनरल डेपो और मूवमेंट पोस्ट है उसके लिए एक ही पेपर होगा, और जो भी अकाउंट, टेक्निकल, सिविल इंजीनियर और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल है आपके लिए दो दो पेपर होने वाले हैं, ठीक है। और दो पेपर ये लगातार होने वाले हैं, मतलब इसमें कुछ गैप नहीं है। पेपर वन के बाद क्विकली पेपर टू होगा और फिर सबमिट करेंगे। ओके, पेपर टू का जो फेज टू का जो पेपर वन है वो अगेन सबके लिए सेम है, जिसमें aptitude, general awareness, English, reasoning पढ़ना है, ठीक है। सिर्फ चेंज किया हुआ है, जनरल अवेयरनेस में 45 क्वेश्चन ऐड हुए हैं, इसलिए टोटल 120 क्वेश्चन हो गए और टाइम थोड़ा बढ़ गया, 90 मिनट्स हो गया है और टोटल मार्क्स भी 120 है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि फेज टू में निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है आपका। ओके, लैंग्वेज आपका इंग्लिश या हिंदी रहने वाला है और इसमें भी सेक्शनल टाइमिंग रहेगा, सेक्शनल टाइमिंग सेम है, जस्ट आपको जनरल अवेयरनेस के लिए थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा मिल रहा है, ट्वेंटी फाइव मिनट्स आपको मिलने वाला है। ओके, इधर थर्टी मिनट्स आपका है, जनरल अवेयरनेस के थर्टी मिनट्स मिलेंगे, एप्टी के लिए ट्वेंटी, इंग्लिश और रीजनिंग के लिए आपको ट्वेंटी मिनट्स मिलने वाले हैं, सेक्शनल टाइमिंग ऐसा रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट फेज टू का जो पेपर टू है जो लगातार होने वाला है, उसमें आपको आपका जो सब्जेक्ट है और पोस्ट है, और अगर मैं बोलूँ ब्रांच है, जैसे कि इलेक्ट्रिकल से तो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल से तो मैकेनिकल, ठीक है, तो वो आपको पढ़ना है और उसका क्वेश्चन आपको आने वाले हैं। टोटल सिक्सटी एमसीक्यू आएंगे जिसके वन ट्वेंटी मार्क्स आपको मिलेंगे, मतलब एक क्वेश्चन के दो मार्क्स रहेंगे। अगेन इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है और पेपर का लैंग्वेज इंग्लिश एंड हिंदी होने वाला है, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट आएगा अपना फॉर्म फिलिंग वीडियो और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे स्ट्रैटेजी वीडियो, कैसे आप इस लंबे रिक्रूटमेंट प्रोसेस में सर्वाइव करोगे और कैसे एक एक करके जो फेजेस है उनके उनको पार करोगे, वो पूरा डिस्कशन हम करने वाले हैं अपने स्ट्रैटेजी वीडियो में। तब तक आपका कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी डाउट है रिगार्डिंग नोटिफिकेशन, रिगार्डिंग रिक्रूटमेंट, तो आपको नीचे कमेंट करना है। और अगर मुझे कुछ भी पूछना है किसी भी रिक्रूटमेंट के बारे में जो मैं हैंडल करता हूँ अपना government job पर, तो डेफिनेटली मुझे आप Instagram पर डीएम कर सकते हो। बाकी टेलीग्राम, व्हाट्सएप और सभी जगह मैं हुई। All the best.